तो हेलो दोस्तों, नमस्कार, फिर से आप सभी का स्वागत है। और आज हमारे साथ वो हैं जिनको हम आपको पहले भी दिखा चुके हैं वीडियो में, उनसे काफ़ी बातें हो चुकी, लेकिन काफ़ी लोगों ने हमें पर्सनली आके बोला और कमेंट्स भी आए थे कि सर को फिर से एक बार लेके आओ चैनल पर। तो आज हमारे साथ हैं arnav mishra रायबरेली से, जिन्होंने आईएएस की परीक्षा में छप्पनवीं रैंक हासिल करी हुई है। तो चलिए शुरू करते हैं अपने कुछ सवाल। सर, सबसे पहले तो आप ये बताइए कि जब आपका सिलेक्शन हुआ था उसके बाद ही क्या प्रोसीजर होती है LBSNAA तक पहुँचने की?
जी, आप सभी को मेरा नमस्ते। मेरा नाम arnav mishra है और ये सेकंड टाइम है जब आ, मैं आप लोग के सामने प्रस्तुत हूँ और आप लोग के जो भी सवाल हैं उनको मैं आंसर करने की कोशिश करूँगा। तो मतलब आपका फर्स्ट क्वेश्चन ये था कि रिज़ल्ट आने के बाद और LBSNAA ज्वाइनिंग के पहले क्या-क्या प्रोसीजर्स होते हैं। तो मतलब काफ़ी सारा पेपर वर्क होता है। जैसे मैं पहले ऑलरेडी सर्विस में था, मैं यूपी स्टेट में डेप्यूटी कलेक्टर की पोजीशन पे पहले से था। तो मुझे जैसे एक्स्ट्रा पेपर वर्क करना पड़ा, मैंने अपनी पुरानी पोजीशन से रिज़ाइन किया, पूरा वो प्रोसेस कंप्लीट किया और वापस से LBSNAA के जो पेपर्स पेपर वर्क होते हैं उनको कंप्लीट किया। उस पेपर वर्क्स में जैसे कि आप प्रीवियस किसी सर्विस में रहे हैं या नहीं रहे हैं, रहे हैं तो कितना समय तक रहे हैं, वहाँ से आपका क्लियरेंस हो चुका है या नहीं हो चुका है, आपके फाइनेंशियल एसेट्स क्या हैं ज्वाइनिंग के समय। तो इसी तरह की, की बहुत सारी प्रक्रियाएँ होती हैं जो कि आपको फुलफ़िल करनी होती हैं और आपके फैमिली डिटेल्स वगैरह। तो इस तरीके की प्रोसीजर्स आप कंप्लीट करके फाइनली आप मसूरी पहुंचते हैं LBSNAA, और वहाँ पे भी आपका ये सारा पेपर वर्क एक बार चेक होता है और उसके चेक होने के फाइनली फिर एक दो दिन के अंदर ये पेपर वर्क चेक होने के बाद फिर आपको ऑफिशियल ज्वाइनिंग दी जाती है।
जी। अच्छा। अच्छा। अ, सर, आप हमें अगर LBSNAA डिफाइन कर सके क्या होता है तो उसके बारे में कुछ बताइए।
देखिए, वैसे LBSNAA का फुल फॉर्म जो है वो है Lal Bahadur Shastri National Academy Of Administration, but जो उसका इमोशन है वो एक अलग ही है, क्योंकि हर आईएएस एस्पिरेंट, हर सिविल सर्विसेज एस्पिरेंट के लिए LBSNAA का अलग मीनिंग होता है और मतलब एक तरीके से एक सपना होता है कि हम यहाँ पहुँचें और अपनी मेहनत से शायद हम यहाँ पहुँचेंगे।
हम्म। जी।
तो मुझे लगता है कि वो एक इमोशन भी है।
अच्छा। अ, LBSNAA की अगर हम बात करें तो आखिर वहाँ पर किस तरह की फैसिलिटीज़ होती है, आप थोड़ा सा वहाँ का स्ट्रक्चर इंफ्रास्ट्रक्चर डिफाइन करिए।
तो बेसिकली जो Lal Bahadur Shastri अकेडमी है वो मसूरी में स्थित है और वहाँ पे आपको बेसिक फैसिलिटीज़ से लेके एडवांस फैसिलिटीज़ तक सभी अवेलेबल हैं। तो जैसे बेसिक फैसिलिटीज़ में हॉस्टल फैसिलिटीज़ जो कि एक बहुत एसेंशियल कंपोनेंट है, और मसूरी कंपेयर टू प्लेन्स, हम लोग जैसे यहाँ रहते हैं तो कंपेयर टू ठंडा भी बहुत रहता है, तो उसको उस हिसाब से पूरा डिज़ाइन किया गया है।
जी। जी जी। हम्म हम्म। हाँ।
तो जैसे कि पूरा जो एकेडमी है वो एक पहाड़ पर बसी हुई है, तो वहाँ पे जो हॉस्टल्स हैं वो भी पहाड़ पे बसे हुए हैं, क्लासरूम्स वो भी पहाड़ों पर ही हैं, तो उनका एक इंफ्रास्ट्रक्चर अलग तरीके से बनता है।
जी।
तो जैसे कई सारे हॉस्टल्स हैं, जैसे कि पुराने हॉस्टल्स थे गंगा, नर्मदा, कावेरी, पुरानी नदियों के नाम पे जो हॉस्टल्स पुराने थे, तो वो तो काफ़ी समय से चले आ रहे हैं और उनमें सारी बेसिक फैसिलिटीज़ जैसे कि वॉश वॉशिंग रूम और हीटर्स एंड ऑल, ये सारा कुछ, क्लीन वाटर, ये सब कुछ अवेलेबल है।
जी जी जी। रहता है।
और अभी नए हॉस्टल्स भी बने हैं जैसे कि सिल्वरवुड नाम से और मोनेस्ट्री नाम से, जो कि अब बहुत ही एडवांस्ड हॉस्टल्स हैं जहाँ पे लाउंज से लेकर सारी बेसिक फैसिलिटीज़, गेम रूम, ये सब कुछ अवेलेबल है, जहाँ पे आप अपनी क्लासरूम के बाद आके बैठ सकते हैं।
जी।
कॉन्फ्रेंस रूम्स हैं जहाँ पे आप अपने लोगों से इंटरेक्ट कर सकते हैं। तो इस तरीके की सारी बेसिक फैसिलिटीज़ आपके लिए अवेलेबल है। साथ ही साथ आपके क्लासरूम फैसिलिटीज़ हैं जहाँ पे सारी एडवांस फैसिलिटीज़ जो भी आप कहें, चाहे प्रोजेक्शन प्रोजेक्टर से लेके लाइव वीडियो प्ले करने से लेके सभी बेसिक चीज़ें आपके लिए अवेलेबल रहती हैं। क्लासरूम्स जैसे ज्ञानशिला और कर्मशिला नाम की दो बिल्डिंग है जहाँ पे हम लोग की क्लासेस होती हैं रेगुलरली।
हम्म हम्म।
तो ये इस तरीके का वहाँ का इंफ्रास्ट्रक्चर है।
इंफ्रास्ट्रक्चर। सर जैसा कि जब हम एकेडमी में घुसते हैं तो वहाँ पर एक वाक्य लिखा होता है शीलम परम भूषणम, तो इससे आप थोड़ा डिफाइन करिए।
जी। हाँ, ये मतलब जब मैं एकेडमी नहीं गया था और जब तैयारी कर रहा था तो मेरा भी हमेशा से एक सपना था कि इस स्टेटमेंट के नीचे जाके फ़ोटो खिंचाऊँ, क्योंकि क्योंकि ये स्टेटमेंट हमेशा मतलब ये रिप्रेजेंट करता है एकेडमी को और ये एकेडमी का मोटो भी है।
जी जी।
तो उस समय तो शायद मैं कम समझता था, अब मुझे जब समझ में आया धीरे धीरे करके कि character is the utmost virtue, जो इसका अगर इंग्लिश में ट्रांसलेशन करें तो मतलब कि एक सिविल सर्वेंट के लिए, एक ऑफिसर के लिए और एक ह्यूमन बीइंग के लिए कैरेक्टर ही एक ऐसी चीज़ है जो उसको डिफाइन करता है।
जी जी जी। हम्म।
मतलब कि कैरेक्टर एक ऐसी चीज़ है जिसको बनाने में महीनों, सालों, कई साल लग जाते हैं और ख़राब होने में पलक झपकते वो ख़राब हो जाता है।
लग जाता है।
तो अगर सिविल सर्वेंट का कैरेक्टर स्ट्रांग है तो वो भले ही ऐसा हो सकता है कि कुछ समय समय के लिए उसे समस्याएँ फेस करनी पड़े, कुछ समय के लिए उसको दिक्कतें आएँ, बट अल्टीमेटली अगर आपका कैरेक्टर अच्छा है तो डेफिनेटली आप सक्सीड करते हैं अपनी सर्विस में, अपनी लाइफ में।
खराब अच्छा। अ, हमने सुना है कि LBSNaa का कुछ एकेडमिक सॉन्ग वगैरह है, तो ऐसा कुछ?
जी हाँ, तो LBSNaa का एकेडमिक सॉन्ग क्रिएट किया गया था जिसमें कि ऑलमोस्ट सारी लैंग्वेजेस को इंक्लूड किया गया है। तो क्योंकि वो एक इंक्लूसिव सॉन्ग बनाया गया था जिसकी लाइंस इस तरीके से हैं कि रहो धर्म में धीर, रहो कर्म में वीर, रखो ऊँचा सिर डरो ना। तो मतलब इसी जो पैराग्राफ है इसको तेलुगु में, मलयालम में, हिंदी में, कन्नड़ा में, इसी तरीके से असमीज़ में, सभी लैंग्वेजेस में इसको रिपीट किया जाता है।
हम्म। हर लैंग्वेज में।
और बेसिकली उसका जो मतलब होता है वो ये होता है कि जैसा कि आप समझ भी सकते हैं कि अपने कर्म में आपको लगे रहना है और अपना धर्म जो कि होता है जिसको कि मोरालिटी कहते हैं कि अप, आपको अपने मॉरल्स में, अपने कैरेक्टर में स्ट्रांग बने रखना है।
जी। हम्म। लगे रहना।
कभी कभार परिस्थितियाँ गड़बड़ाएंगी लेकिन आपको अपना सिर ऊंचा रख के हमेशा एक स्ट्रॉन्ग कैरेक्टर के साथ काम करते रहना है।
आ, सर उसके बाद हम आपसे जानना चाहते हैं कि जब LBSNaa में कोई भी कैंडिडेट जाता है तो उसके बाद का वहाँ का जो फाउंडेशन कोर्स होता है वो क्या है, उसे आप डिफाइन करिए।
तो जैसे LBSNAA की ट्रेनिंग होती है फॉर आईएएस ऑफिसर्स तीन फेजेस में होती है तो उसका फर्स्ट फेज़ होता है फाउंडेशन कोर्स और ये करीब करीब तीन महीने का होता है।
हम्म। हम्म।
फाउंडेशन कोर्स में आईएएस के साथ साथ बाकी सारी सर्विसेज वाले भी होते हैं, जैसे कि आईपीएस वाले होते हैं, इंडियन फॉरेस्ट सर्विस वाले, इंडियन रेवेन्यू सर्विसेज वाले, और जितनी भी सर्विसेज होती हैं सारे सर्विसेज के ऑफिसर्स साथ में ट्रेनिंग करते हैं इनिशियली के तीन महीने।
हाँ।
तो इससे क्या होता है कि सब लोगों के बीच में आपस में फ्रेंडशिप्स डेवलप होती हैं और आगे चल के जब सब लोग अपने अपने डिपार्टमेंट, अपनी अपनी अकेडमीज चले जाते हैं ट्रेनिंग करने और धीरे धीरे करके फ्यूचर में पोजीशंस पर मिलते हैं, तो भी इंटर सर्विस कोऑर्डिनेशन बना रखता है।
तीन महीने।
तो ये फाउंडेशन कोर्स का एक बहुत एसेंशियल कंपोनेंट होता है।
अच्छा। आ, सर हमारा जो अगला सवाल वो ये है कि जैसा कि आईएएस, आईपीएस जो जितने भी पोस्ट होती हैं उसमें ड्रेस कोड बहुत एसेंशियल पार्ट प्ले करता है, तो ड्रेस कोड के बारे में आप थोड़ा बताइए हमें, मेंस वुमेंस का।
ठीक है, तो जैसे कि ड्रेस कोड के लिए हमें एक मैनुअल मिलती है पूरी, है ना, कि आपको किस तरीके से अपने आप को कैरी करना है एज एन ऑफिसर, आपको किस तरीके से बिहेव करना है, क्या करना है, क्या नहीं करना है।
हम्म।
तो उसमें जैसे कि तीन तरीके से डिफाइंड होता है कि एक तो इनफॉर्मल क्लोथिंग होती है जो कि आप अपने हॉस्टल्स वगैरह में कैजुअल आप पहन सकते हैं, है ना, और एक होती है फॉर्मल क्लोथिंग होती है जिनको आप क्लास पहन के आएंगे और किसी भी फॉर्मल जगह पहन के जाएंगे, और एक होती है सेरेमोनियल क्लोथिंग जिसमें कि बंद गला होता है, आप लोगों ने देखा होगा बंद गला ब्लैक कलर का होता है।
जी। जी।
तो जो बंद गला ब्लैक होता है वो एक सेरेमोनियल ड्रेस है, उसको आप पंद्रह अगस्त, छब्बीस जनवरी किसी भी सीनियर से आप जैसे इंटरेक्ट करने जा रहे हैं, मतलब जैसे ऑनरेबल गवर्नर से या ऑनरेबल चीफ मिनिस्टर से, इसी तरीके से सीनियर से जब आप इंटरेक्ट करते हैं तब आप बंद गला पहन के जाते हैं।
हम्म।
आप डे टू डे की अपनी ऑफिशियल फंक्शनिंग में, अपनी क्लास में आपको फॉर्मल्स पहनना ज़रूरी है, जिसमें पहन सकते हैं आप कोट पहन सकते हैं, ब्लेजर्स पहन सकते हैं। तो इस तरीके से आपकी फॉर्मल ड्रेसिंग बहुत ही एसेंशियल कंपोनेंट है। और अगर आप जैसे कि, और आपका स्पोर्ट्स ड्रेसिंग भी इंपॉर्टेंट है, जैसे सुबह के टाइम पे फाउंडेशन में और आगे भी स्पोर्ट्स एक्टिविटीज़ होती हैं, तो अगर उसमें आप स्पोर्ट्स क्लोथ्स में ड्रेस नहीं है, LBSNAA के ट्रैक सूट्स होते हैं अपने, LBSNAA की जैकेट्स होती हैं, उनमें ड्रेस नहीं है, आप प्रॉपर शूज़ पहन के नहीं आए तो आप उनमें पार्टिसिपेट नहीं करेंगे, they'll they'll turn you back, आपको वापस जाके चेंज करके आना पड़ेगा।
हम्म।
और ये एक बहुत ही लंबा टास्क भी होता है क्योंकि पहाड़ों पे पूरी अकेडमी बनी हुई है, तो आपको बहुत कम टाइम में वापस जाके वापस चेंज करके आना है।
जी जी।
तो ड्रेसिंग एक एसेंशियल कंपोनेंट है, चाहे मेस हो चाहे कहीं पे भी हो, आपको फॉर्मल ड्रेसिंग में हमेशा रहना है।
अच्छा, अब वीमेंस की बात करें तो वीमेंस के लिए साड़ी
हाँ, विमेन के लिए साड़ी और सूट दोनों आप अलाउड रहता है, लेकिन सेरेमोनियल ड्रेस हमेशा साड़ी रहती है।
अलाउड रहता है। अच्छा।